नमस्कार दोस्तों, JECLASSES Meerut परिवार में मैं अंकित भारद्वाज आपका स्वागत करता हूं। कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूं सभी अच्छे होंगे और अपने परिवार का और अपना ध्यान रख रहे होंगे। बच्चों, आज यहां पर हम Applied Chemistry स्टार्ट करने जा रहे हैं, जो कि आपके Group A के लिए 100 नंबर का जो पूरा का पूरा पेपर Applied Chemistry का होता है, उसमें एक बहुत क्रूशियल सब्जेक्ट है जिसमें आप थोड़ा सा एफर्ट भी अगर लगाएंगे तो सभी बच्चे यहां पर बहुत अच्छे से मार्क्स लेके आ जाएंगे। मेरे Bihar के सभी प्यारे प्यारे स्टूडेंट्स, सभी के सभी स्टूडेंट्स से मेरा निवेदन है कि आप ज्यादा से ज्यादा इस वीडियो को शेयर आउट करें ताकि बच्चों को सारी इंफॉर्मेशन यहां पर चैप्टर के रिगार्डिंग मिल जाए। देखिए, Applied Chemistry जो सब्जेक्ट है आपका, आज हमें यह स्टार्ट करना है। आज आपका फर्स्ट लेक्चर है और आप Applied Chemistry में फर्स्ट लेक्चर से स्टार्ट कर कर अपने सारे के सारे पांच चैप्टर्स को अगर पढ़ेंगे मेरे साथ तो मोस्ट प्रोबेबली आपके नंबर जो हैं वो 100 आउट ऑफ 100 ही आएंगे। जो 100 नंबर का आपका पेपर होता है, 100 नंबर में से 100 नंबर लाने का मेरा आपसे वादा है। आप मेरे साथ इसी तरीके से मेहनत करते रहें तो हम जरूर 100 नंबर लेके आएंगे मेरे प्यारे बच्चों। तो मैं आपको बता दूं कि देखिए, Applied Chemistry हम यहां पर पढ़ने जा रहे हैं। Applied Chemistry, तो Applied Chemistry हम स्टार्ट करने जा रहे हैं आज। और मुझे बहुत खुशी है कि यूपी में बहुत बड़ी सफलता अर्जित करने के बाद JECLASSES Meerut परिवार ने अब Bihar के अंदर भी स्टार्ट कर दिया है कि आपके सभी Polytechnic के जो फर्स्ट ईयर हैं उसके सभी सब्जेक्ट को हम यहां पर आपको पढ़ाने के लिए जा रहे हैं। और आपके इतने प्यारे प्यारे जो फोन कॉल्स आते थे, मैसेजेस आते थे कि सर Bihar के लिए भी स्टार्ट कीजिए, तो देखो बच्चों, आज हम लोगों ने तो स्टार्ट कर दिया है कि हम आपको सभी सब्जेक्ट अलग अलग कोर फैकल्टी पढ़ाएगी, लेकिन अब थोड़ा सा दायित्व आपका बन जाता है कि इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा बच्चों को पहुंचाएं ताकि सभी बच्चों को इंफॉर्मेशन मिले। इसके साथ साथ सभी को पता चले कि JECLASSES Meerut परिवार आप सभी Bihar के बच्चों के लिए क्या स्पेशल कर रहा है और कितनी मेहनत हम लोग कर रहे हैं। लेकिन वो मेहनत तभी सफल होगी जब आपका प्यार हमें मिलेगा। तो इसलिए बच्चों, आज की वीडियो को जरूर बहुत अंत तक देखिएगा। और सबसे ज्यादा जरूरी बात यह कि सभी इंफॉर्मेशन जो मैं आपको बताऊंगा वो आपको अभी से गांठ बांध के चलनी है ताकि केमिस्ट्री में कोई भी क्वेश्चन आपका गलत ना हो जाए। इस बात का आपको हमेशा ध्यान रखना है बच्चों। तो देखिए, Applied Chemistry में आज हम चैप्टर नंबर फर्स्ट पढ़ेंगे। चैप्टर का नाम है Atomic Structure। Chapter number first, Atomic Structure.
and chemical bonding. Ji, atomic structure and chemical bonding नाम से जो चैप्टर है इसको आज हमें यहां पर डिटेल में स्टडी करना है। लेकिन बच्चों मैं आज आपको कुछ एक नया कॉन्सेप्ट सिखाने वाला हूं। आज मेरा टारगेट चैप्टर के रिगार्डिंग आपको एक कुछ ऐसी इंफॉर्मेशन देने का है जिससे आप केमिस्ट्री को फील कर पाएंगे। मेरा पढ़ाने का टेक्निक्स थोड़ी सी अलग है। आप लोग जो बच्चे मेरे साथ पहली बार यहां पर देख रहे हैं मुझे, उन बच्चों को मैं बता दूं कि हमें केमिस्ट्री में याद कुछ नहीं करना, पहली बात, कुछ भी रट्टा नहीं मारना, दूसरी बात। तीसरी बात यह कि केमिस्ट्री का प्रेशर बिल्कुल नहीं लेना है। आप इतनी मेहनत करते हैं Bihar के स्टूडेंट, मेरे बहुत सारे स्टूडेंट Bihar के भी हैं जो ऑफलाइन प्लेटफॉर्म पर हमारे से पढ़ते हैं, तो मैंने बहुत ज्यादा जो ऑब्जर्व किया है वो ये जो ऑब्जर्व किया है कि जो Bihar के स्टूडेंट होते हैं मेहनती बड़े होते हैं। एक्चुअल में, एक्चुअल में अगर मैं बात करूं तो उन्होंने जिंदगी का सार देखा है, उन्होंने पता है कि किस तरीके से हम लोअर, अ, गरीबी से उठकर किस तरीके से हम आगे बढ़ सकते हैं, किस तरीके से क्या-क्या फैसिलिटीज हमारे पास नहीं है, फिर भी हम बहुत अच्छी जॉब्स पर कैसे पहुंच पाए। ये Bihar का एग्जाम्पल अगर मैं देना चाहूं तो इसमें कोई अतिशयोक्ति नहीं होगी कि पूरे इंडिया के अंदर जितनी भी स्टेट वैरी करती हैं उन सब में सबसे ज्यादा जानदार, सबसे ज्यादा मेहनती अगर कोई चाइल्ड होते हैं, अगर सबसे ज्यादा स्टूडेंट कहीं मेहनत करता है तो वो Bihar का मेहनत करता है। और इसीलिए हम लोगों ने स्पेशल आपके लिए क्लास चलाई है। तो बच्चों आपका प्यार मुझे मिलता रहे इसलिए मैं यहां पर आपके साथ जुड़ा हूं। देखिए यहां Atomic Structure और Chemical Bonding नाम का जो चैप्टर है इसको पढ़ने से पहले मुझे आपको केमिस्ट्री के कुछ बेसिक्स सिखाने पड़ेंगे। आज आप ये बेसिक सीखेंगे तो इस चैप्टर से लेके फिफ्थ चैप्टर तक सारे चैप्टरों में वो अप्लाई करेंगे और केमिस्ट्री आपके लिए just too easy to learn हो जाएगा या जस्ट टू फन हो जाएगा कि आपको खेलना है यहाँ केमिस्ट्री में। ठीक है, तो देखिए सबसे पहली बात क्या सीखनी है आपको। सबसे पहली बात आपको सीखनी है कि आपको एक से लेकर बीस तक, है ना, वन टू ट्वेंटी एटॉमिक नंबर आपको याद होने चाहिए, क्योंकि ये सारी चीजें आपके लिए मैंडेटरी है। ठीक बात है, तो पहली बात ये कि वन टू ट्वेंटी एटॉमिक नंबर आपको लर्न कर लेने हैं ताकि आपको केमिस्ट्री में आगे कुछ नहीं याद करना पड़े। तो देखिए क्या क्या चीज है। तो ये आपको सबसे पहला लेक्चर मैं हमेशा ये लेता हूं। तो अगर मैं यहां पर बात करूं, एक साइड में यहां पर लिख रहा हूं एलिमेंट के नेम, एक साइड में यहां पर लिख रहा हूं मैं उनका सिंबल, एक साइड में यहां पर लिख रहा हूं उनका एटॉमिक नंबर, और एक साइड में लिख रहा हूं इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन।
ये सारी बातें आपको यहां पर लर्न करके चलेंगे, ठीक है। तो यहां पर मैं बात करता हूं, सीरियल वाइज चलते हैं। नंबर वन है ना, यहां पर सीरियल नंबर लिख लेते हैं, ठीक है। चलिए, तो फर्स्ट सीरियल नंबर पे अगर मैं बात करूं तो एलिमेंट आता है हाइड्रोजन, सिंबल होता है H, H से रिप्रेजेंट करेंगे, H2 नहीं बोलेंगे क्योंकि हाइड्रोजन जो है वो डाई एटॉमिक मॉलिक्यूल है। हम यहां हाइड्रोजन सिंबल की बात कर रहे हैं, एक एटम की बात कर रहे हैं। एटॉमिक नंबर होता है वन और इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन की बात करूं तो ऑल्सो वन। फिर मैं बात करूं serial number two, that is helium. अगर मैं हीलियम की बात करूं तो symbol H E, atomic number two और electronic configuration again two. Question, uh, serial number third की बात करें तो lithium, symbol L I, atomic number three और इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन टू वन। ये टू वन कैसे आया ये मुझे सिखाना है, आपको टेंशन बिल्कुल नहीं लेनी है, सब कुछ समझ आ जाएगा। अगर कुछ बच्चे इस बारे में पहले से जानते हैं तो मैं थोड़ा सा आपको एक आइडिया दे देता हूं, बाकी मुझे सिखाना है। एक मैजिक नंबर होते हैं टू, एट, एटीन और thirty two. This is the magic number. ये केमिस्ट्री के मैजिक नंबर है, इसको आपको याद भी नहीं रखना, मैं तो ये कहूंगा, है ना। मैजिक नंबर है मतलब कोई भी केमिस्ट्री का एटम चाहता है कि उसके आउटर मोस्ट में दो हो जाए या आठ हो जाए या अट्ठारह हो जाए या बत्तीस हो जाए, मतलब उनके इलेक्ट्रॉन का जो कॉन्फ़िगरेशन है वो यहां पर आकर ऑक्टेट रूल को फॉलो करना है। हाँ, ऑक्टेट रूल हमारे सिलेबस में है, उसको हम आगे डिटेल में स्टडी करेंगे। तो सभी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन ये चाहते हैं कि उनके आउटर मोस्ट में या तो दो रहें शुरू के लिए, बाद में आठ जरूर रहने चाहिए। तो यहां पर अगर मैं बात करूं, next one is beryllium, symbol beryllium है और यहां पर सिंबल इसका आ गया बीई, एटॉमिक नंबर फोर और electronic configuration two two. Next five, boron, symbol B, electronic configuration two three, ठीक है। Six, that is carbon, और seven that is nitrogen. At least यहां तक तो आपको यहां पर बोर्ड पे मेंशन हो जाएगा, ठीक है। कार्बन के लिए सिंबल सी, नाइट्रोजन के लिए एन, एटॉमिक नंबर सिक्स और सेवन। मैं लाइन टू लाइन चल रहा हूं भाई, है ना। अगर इसको डिफाइन करें तो that is two O four, two and five. तो यहां आपने इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें तो आपने सेवन, ये वन टू सेवन आपने यहां पर लर्न कर लिए हैं और मैं आपको यहां पर ट्वेंटी तक का टास्क दिया है कि ट्वेंटी तक आपको यहां पर लर्न कर लेने हैं। तो यहां पर अगर बच्चों मैं बात करूं आपसे तो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है जी eight, eight that is oxygen. Oxygen का सिंबल ओ, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन टू और सिक्स रहेगा, ठीक है। तो यहां पर आपने याद कर लिया कि यहां आठ तक एटॉमिक नंबर आपको याद कराए मैंने, इनके एलिमेंट के नेम बताए आपको, सिंबल्स बताए और इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन बताया। ये बातें आपको लर्न करनी है। आगे बढ़ेंगे इसी टॉपिक पे। अब आठ से आगे बढ़ते हैं, ये मैं रब कर रहा हूं। Serial number nine, serial number ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen. चलिए फिफ्टीन तक बढ़ते हैं। नौवें नंबर पर आता है, नाइन्थ नंबर पर अगर मैं बात करूं तो आपने ऑक्सीजन तक पढ़ लिया, ऑक्सीजन के बाद आता है फ्लोरीन, फ्लोरीन के बाद आपका आता है टेन नंबर पर नियॉन, इलेवन पर आता है सोडियम। अब थोड़ा जल्दी जल्दी कर लेंगे, है ना। नेक्स्ट मैग्नीशियम, नेक्स्ट एल्यूमिनियम और फोर्टीन्थ पर, चलिए पहले तीन ये कर लेते हैं। तो फ्लोरीन का सिंबल एफ, नियॉन का एन ई, सोडियम का एन ए, ठीक है, मैग्नीशियम का एम जी, एल्यूमिनियम का ए एल। एटॉमिक नंबर की बात करें तो नाइन, टेन, इलेवन, ट्वेल्व और थर्टीन। इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करें तो two seven, two eight, two eight one, अब देखिए यहां पर आपको ध्यान देना है, मैंने कहा सोडियम, सोडियम का सिंबल Na, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन की बात करूं तो 281 लिख दिया मैंने। आपको ऐसे नहीं लिखना है क्योंकि देखो अगर मैं ऐसे लिख दूं 29 तब भी तो 11 हो गए ना पूरे, लेकिन मैंने कहा मैजिक नंबर, मैजिक नंबर तब जब 8 वाला बन जाए, तो 281 में दो मैजिक नंबर मुझे मेंशन किए जा रहे हैं यहां पर, और ऐसे करता हूं तो एक ही मैजिक नंबर आता है, इसलिए ऐसे नहीं करूंगा, ऐसे करूंगा। तो 281 लिखना है आपको, 2 9 नहीं लिखना है, यह आपको ध्यान देना है। आगे बढ़ते हैं, मैग्नीशियम के बाद, सॉरी सोडियम के बाद मैग्नीशियम 282, फिर एल्यूमिनियम 283, ठीक है, यहां तक आपका हो गया। 14 नंबर पर आता है आपका सिलिकॉन और 15 नंबर पर आता है आपका फॉस्फोरस। सिलिकॉन का सिंबल Si और फॉस्फोरस का P। Atomic number 14 as well as 15, 284 and 285, ये आपके पास 284 और 285। तो यहां पर आपने ये 15 तक एटॉमिक नंबर देखे। यहां सबसे इंपॉर्टेंट बात अगर यहां पर कुछ है तो वो ये कि आपको इसका नाम थोड़ा सा स्पेसिफिकली याद करना पड़ेगा, Na, है ना। देखो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन भी वेरी करा था, सारी बातें इंपॉर्टेंट है इसकी। अब आप कहेंगे सर यहां पर सोडियम को SO क्यों नहीं बोला, Na क्यों बोला है? एक्चुअल में जितने भी केमिस्ट्री में नाम लिखे जाते हैं वो सब लैटिन लैंग्वेज में लिखे जाते हैं, और सोडियम का एक्चुअल नेम नारियम है, तो Na वहां से उठाया है, लेकिन इंग्लिश में इसको सोडियम बोलते हैं, that's why हमने Na use किया है। आप यहां पर कंफ्यूजन क्रिएट ना करें, आप Na लिखेंगे, ठीक है। यहीं पर गलती हो जाती है, ज्यादातर बच्चे उसको SO लिख देते हैं, लेकिन आप तो अंकित सर के स्टूडेंट हैं तो आपको गलती रास नहीं आती, ठीक है, आप तो गलती करेंगे ही नहीं, ठीक है, मोस्ट प्रोबेबली इसी तरीके से पढ़ेंगे। आगे बढ़ते हैं, 16 नंबर पे बात करते हैं नेक्स्ट। इसको मैं जल्दी से रब कर दूं। देखो बच्चों, बेसिक सीखना केमिस्ट्री में बहुत जरूरी है, क्योंकि जब तक आप बेसिक नहीं सीखेंगे तब तक केमिस्ट्री को फील नहीं कर पाओगे, और जब तक केमिस्ट्री को फील नहीं करोगे तब तक तो बात में दम आएगा ही नहीं भाई, है ना। और वैसे भी यहां तो टक्कर है आपकी और हमारी कि कितनी मेहनत करेगा कौन, क्योंकि JE CLASSES Meerut ने ठान लिया है Bihar के एक एक Polytechnic के छात्र को सरकारी नौकरी दिलाने का फैसला ले लिया है। जेई जो आप बनते हैं, SSCJE का पेपर होता है, स्टेट जेई के एग्जाम होते हैं, जिसमें आप Polytechnic कंप्लीट करने के बाद और बहुत अच्छा एफर्ट करके सरकारी नौकरी जो प्राप्त करते हैं वो कैसे प्राप्त होने वाली है, वो प्राप्त होगी यहां पर Polytechnic टॉप करेंगे और उसके बाद उस एग्जाम को भी फोड़ देंगे, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, 16 नंबर सीरियल नंबर पे पहुंचे, फास्फोरस तक हम पढ़ चुके थे। 16 नंबर आता है आपके पास सल्फर। सल्फर का सिंबल एस, इलेक्ट्रॉनिक नंबर 16 और इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन 2, 8 और 6। आगे बढ़े भाई, 17 that is chlorine, C H O L O R I E L, ठीक है, chlorine C L, atomic number 17 और इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन दो eight two eight seven. 18 argon A R, atomic number 18, 288। 19th that is potassium, और 20 की बात करें तो कैल्शियम, पोटेशियम का सिंबल के, कैल्शियम का सी ए, इलेक्ट्रॉनिक नंबर 19 और 20 और 2881 एंड 2882। तो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन सिखाया आपको करना और 20 तक एटॉमिक नंबर यहां पर याद करा दिए। तो ये बच्चों आपके लिए बहुत इजी वे है, इनको आपको याद करना है ताकि आप केमिस्ट्री के बेसिक्स को सीख सकें। मुझे सारी केमिस्ट्री इसी के बेस पे रखकर याद करानी है आपको। ये 20 मैं आपसे उम्मीद करूंगा कि अगले लेक्चर को देखने से पहले आपको ये 20 जरूर याद हो जाए, क्योंकि जब तक ये याद नहीं होगा तब तक आप केमिस्ट्री को फील नहीं कर सकते। दूसरी बेसिक बात आपको क्या सीखनी है, पहला 20 तक एटॉमिक नंबर आपको याद आने चाहिए। दूसरी बात आपको क्या सीखनी है कि what is atom, ये एटम क्या चीज है, इस एटम को क्या कहते हैं, चिड़िया क्या है ये एटम, है ना। तो बच्चों यहां पर एटम नाम की चिड़िया को डिस्कवर करना है। तो यहां पर अगर मैं बात करूं तो देखिए अलग अलग कॉन्सेप्ट आते हैं। डाल्टन थ्योरी अलग बोलती है, बोरबरी का सिद्धांत अलग बोलता है, रदरफोर्ड मॉडल अलग बोलता है, सब अलग अलग तरीके का कॉन्सेप्ट है। लेकिन जो बेसिक बात है वो ये बात है कि आपको इस बात का ध्यान रखना है कि देखो ऐसा कुछ है। ये मैंने पर्टिकुलरली डायग्रामेटिकली व्यू आपके साथ शेयर करने की कोशिश की। अगर मैं किसी भी एटम की बात करूं, किसी भी स्ट्रक्चर की बात करूं, बबल पूरा गोल नहीं बनाए, ठीक है, चलिए दोबारा गोल बना लेते हैं, ठीक है, ये लीजिए, अब थोड़ा सा पहले से ज्यादा गोल है, ठीक है। तो यहां पर अगर मैं बात करूं बच्चों तो देखो क्या बात आपको ध्यान देनी है। आपको यह बात ध्यान देनी है कि ये एटम जो है, ये एटम तीन चीजों से मिलकर बना है। बेसिक एलिमेंट जो है इसके यहां पर तीन है। एक का नाम प्रोटॉन, एक का नाम न्यूट्रॉन और एक का नाम इलेक्ट्रॉन। प्रोटॉन, न्यूट्रॉन और इलेक्ट्रॉन, ये तीन चीज है, ये तीन बेसिक एलिमेंट हैं जो किसी एटम के अंदर होते हैं। कहां है उसके बारे में बात करेंगे। अगर मैं प्रोटॉन की बात करूं तो अलग-अलग कॉन्सेप्ट हैं, लेकिन जो मोस्ट वैलिड है वो ये कहता है कि प्रोटॉन और न्यूट्रॉन एटम के अंदर होते हैं, ठीक है। तो प्रोटॉन जितने भी होंगे कैसे निकालने हैं वो आगे की बात है, है ना, कि प्रोटॉन और न्यूट्रॉन जो हैं वो एटम के अंदर रहते हैं, जबकि इलेक्ट्रॉन इसके चारों तरफ एनरोलिंग करते रहते हैं, मतलब रोल करते रहते हैं, मूव करते रहते हैं। तो यहां पर अगर मैं बात करूं तो ये आप कितने भी दिखाएं वो एक अरेंजमेंट है, मुझे सिखाना है आगे। तो ये बात आपको दूसरी अपनी गांठ बांध के चलनी है, कितने भी लिख लो, ठीक है, कि इलेक्ट्रॉन जो हैं वो यहां पर चक्कर लगा रहे हैं, वो यहां पर मूव कर रहे हैं, और प्रोटॉन और न्यूट्रॉन जो हैं वो यहां पर आपको ध्यान देना है भाई, ये प्रोटॉन और न्यूट्रॉन जो हैं वो अंदर हैं और इलेक्ट्रॉन उनके चारों तरफ राउंड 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 घूम रहा है, ठीक है। दूसरी केमिस्ट्री का बेसिक बात ये, ये आपको ध्यान देना है। प्रोटॉन का सिंबल जो होता है वो P होता है, न्यूट्रॉन का जो सिंबल है वो N होता है और इलेक्ट्रॉन का सिंबल E होता है, ये आपको ध्यान देना है। तो प्रोटॉन, न्यूट्रॉन, इलेक्ट्रॉन के बारे में ये मैंने आपको बात बताई, ये दूसरी इंपॉर्टेंट बात थी जो आपको जरूर याद होनी चाहिए, ठीक है। अब अगर मैं बात करूं कि चार्ज कितना है, तो यहां पर आपको ध्यान देना है कि जो प्रोटॉन है उसके पास एक पॉजिटिव चार्ज होता है, इलेक्ट्रॉन जो है उसके पास एक माइनस चार्ज होता है और न्यूट्रॉन के पास कोई चार्ज नहीं होता, इसलिए हमने यहां पर जीरो लिख दिया। देखिए ये कभी Polytechnic में आएगा नहीं, क्योंकि ये बात नाइन्थ टेंथ की है कि ये किस पे कितना चार्ज है, क्या चीज है, लेकिन ये सारी चीजें हमें आनी चाहिए, क्योंकि जब हम Polytechnic के कॉन्सेप्ट सीखेंगे केमिस्ट्री के, तो वहां पर ये बातें मैं स्किप करके चलूंगा। मैं मानता हूंगा कि आपको इलेक्ट्रॉन के बारे में पता है कि इलेक्ट्रॉन पे माइनस वन चार्ज होता है, इलेक्ट्रॉन का सिंबल ई होता है, प्रोटॉन का पी होता है, उस पर प्लस वन चार्ज होता है, किसने किसकी खोज की ये भी मुझे पता होना चाहिए। जैसे प्रोटॉन, न्यूट्रॉन, इलेक्ट्रॉन की खोज की मैं बात करूं, डिस्कवरी की बात करूं, तो प्रोटॉन की खोज रदरफोर्ड ने की, है ना। न्यूट्रॉन की खोज चैडविक ने की, ठीक है। और इलेक्ट्रॉन की खोज की अगर मैं बात करूं तो ई टॉमसन, है ना, जे जे टॉमसन आते हैं, जैसे ईंट पर नाच से आप याद कर लेते हैं, ऐसा कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट है। तो प्रोटॉन, न्यूट्रॉन और इलेक्ट्रॉन के बारे में आपको थोड़ा सा यहां पर ज्ञान होना चाहिए, थोड़ा सा आपको इसके बारे में स्टडी होनी चाहिए। तो ये मैंने आपको एक और बेसिक बात बताई कि देखो यहां पर अगर आप कभी किसी चीज में केमिस्ट्री में जाएं तो ये बेसिक कॉन्सेप्ट आपको जरूर पता होने चाहिए। ये दूसरी बात थी। अब तीसरी इंपॉर्टेंट बात आज के लेक्चर की कि ये एटॉमिक नंबर का और एटॉमिक मास का क्या रिलेशनशिप है, मतलब एटॉमिक नंबर रिप्रेजेंट कैसे करेंगे, कहां करेंगे, क्यों करेंगे, ये बातें मुझे बतानी है। देखिए मैं आपको एक बात बता दूं, बेसिकली जब भी कभी कोई सिंबल लिखा जाता है, जैसे मैं कहूं कि आपको कार्बन को रिप्रेजेंट करना है, आप मुझे कार्बन को लिख के दिखाइए, तो आप क्या लिखेंगे, कार्बन का लिखेंगे सिंबल, सिंबल आपने बताया सी, ठीक है। देखिए मैं बा-, बड़ा ले लेता हूं, है ना, थोड़ा सा मोटा मार्कर ले लेता हूं ताकि आपको प्रॉपर वे में दिखे। कार्बन का सिंबल आपने लिख लिया यहां पर सी। अब जो एटॉमिक नंबर होगा, है ना, जो इसका एटॉमिक नंबर होगा उसको मुझे इसके नीचे की साइड में लिखना है। मतलब जैसे अभी एटॉमिक नंबर याद करके आए 6 था कार्बन का एटॉमिक नंबर, तो मैं इसे लिखूंगा यहां। और जो इसका एटॉमिक वेट होगा या एटॉमिक मास होगा वो मैं लिखूंगा ऊपर की तरफ यहां। मुझे याद है कि 12 होता है इसलिए मैंने लिख दिया, जिसे याद नहीं है निकालना सिखाऊंगा। तो आपको यह बात ध्यान देनी है कि एटॉमिक नंबर नीचे की तरफ लिखते हैं जबकि एटॉमिक मास ऊपर की तरफ लिखते हैं। एटॉमिक नंबर नीचे की तरफ, एटॉमिक मास ऊपर की तरफ, और सिंबल यहां आपका बीच में आ गया। ये जो एटॉमिक नंबर है इसको हम जेड से रिप्रेजेंट करते हैं, जेड फॉर एटॉमिक नंबर और ए फॉर एटॉमिक मास। एक बात आपको याद रखनी कि Z stand for the atomic number and the A stand for the atomic mass. Clear बात? ये आपको बात तो समझ आ गई होगी। अब आपको याद करने के साथ साथ ये बात निकालनी आनी चाहिए कि एटॉमिक नंबर अगर आपने 20 तक याद किए तो प्रोटॉन, न्यूट्रॉन, इलेक्ट्रॉन किस तरीके से निकाले जाएंगे। तो देखो इसके लिए क्या करना है बच्चों, है ना, ये बात याद रहेगी। अब देखो जल्दी से मिटा देते हैं और आगे बढ़ते हैं। ये जो एटॉमिक नंबर था, हेडिंग डाल लेते हैं एक छोटी सी, एटॉमिक नंबर।
ये एटॉमिक नंबर जो था जिसे आपने Z से रिप्रेजेंट किया है, ये किसके बराबर होते हैं? ये बराबर होते हैं भाई प्रोटॉन के। मतलब अगर किसी का एटॉमिक नंबर आप जानते हैं तो आप उसके प्रोटॉन के नंबर भी जानते हैं। ये हमेशा बराबर होंगे, कभी वेरी नहीं करेंगे, कभी चेंज नहीं करेंगे। इसका मतलब ये हुआ कि फॉर एग्जांपल, अगर मैं आपको एग्जांपल के पॉइंट ऑफ व्यू से कहूं कि सोडियम का एटॉमिक नंबर 11 होता है, जैसे we have learn, हम याद करके आए हैं, तो हमने ये भी याद कर लिया या निकाल लिया कि इसके अंदर प्रोटॉन भी कितने हैं, 11 हैं। मैं कहूं कि फास्फोरस का एटॉमिक नंबर 15 है, 15 है, तो इसके अंदर प्रोटॉन भी कितने हैं, 15 है। मैं कहूं ऑक्सीजन के अंदर एटॉमिक नंबर 8 है, तो इसका मतलब इसके अंदर प्रोटॉन भी 8 है। देखो कितना आसान है। सोडियम, पोटेशियम, कुछ भी एक्स वाई जेड जो भी आप करें, जो उसका एटॉमिक नंबर वही उसके प्रोटॉन के नंबर। तो ये बातें आपको ध्यान देनी है। ठीक बात है बच्चों, तो प्रोटॉन निकालना आ गया। अब न्यूट्रॉन और इलेक्ट्रॉन की बात करेंगे। दूसरी बात यह कि इलेक्ट्रॉन किसे निकालेंगे। अब इलेक्ट्रॉन भी बराबर है किसके, प्रोटॉन के, जब तक कि कोई चार्ज ना हो। अगर चार्ज नहीं है तो कोई इशू नहीं है, प्रोटॉन इलेक्ट्रॉन दोनों बराबर होते हैं। मीन्स ये हुआ, मैंने कहा सोडियम अगेन 11, तो प्रोटॉन कितने, 11, क्योंकि एटॉमिक नंबर 11, तो इलेक्ट्रॉन भी कितने, 11। क्योंकि कोई चार्ज नहीं है इसलिए बराबर रहेगा। अगर चार्ज आ जाए, मतलब मैं कह दूं Na plus, अब एटॉमिक नंबर तो Z तो 11 ही है, P भी 11 ही है, क्योंकि उन पे इसका कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन इलेक्ट्रॉन पे फर्क पड़ेगा। यहां पर अगर मैं इसके इलेक्ट्रॉन निकालना चाहूं तो आपको अपोजिट कर देना है, उल्टा करना है। मतलब यहां पॉजिटिव चार्ज था, आप एक पॉजिटिव चार्ज घटा देंगे, मतलब यहां पर इलेक्ट्रॉन आ गए 10, एक इलेक्ट्रॉन कम कर दो। अगर मैं ये कह दूं Na negative, तो प्रोटॉन अगेन 11, Z भी 11, बाकी सारे सेम, इलेक्ट्रॉन। अब इसमें उल्टा कर देंगे, माइनस था तो प्लस कर देंगे, 11 में एक और ऐड कर दिया, that is 12। दो होते तो दो ऐड कर देता, दो माइनस होते तो दो प्लस कर देता, दो प्लस होते तो दो माइनस कर देता। तो इलेक्ट्रॉन के बारे में भी आपको समझ आ गया। ये बेसिक्स है भाई, नाइन्थ टेंथ में सीखा है सभी बच्चों ने, है ना। जरा फटाफट से जल्दी जल्दी से जो बच्चे यहां पर मेरे को देख पा रहे हैं, जल्दी से एक फटाफट से लाइक कर दो भाई। देखो बेसिक बेसिक बात सिखा रहा हूं, लेकिन दोबारा से आपको कॉन्सेप्ट सिखा रहा हूं केमिस्ट्री के, ठीक है। चलिए बच्चों आगे बढ़ते हैं। फिर इसके साथ साथ आपको क्या याद होना चाहिए, आपको याद आना चाहिए जी एटॉमिक मास किसे कहते हैं।
एटॉमिक मास को ए से रिप्रेजेंट करते हैं, अभी आपने बताया, फॉर्मूला मैंने आपको याद करा दिया, A is equal to P plus N. A is equal to P plus N लगाएंगे और किसी भी स्ट्रक्चर का, अगर मैं किसी भी एलिमेंट की बात करूं तो उसका एटॉमिक मास निकाल लेंगे मेरे प्यारे बच्चों। ठीक है, कहीं कोई दिक्कत परेशानी है क्या? आप तो Bihar की शान हैं, आप तो Bihar के भावी इंजीनियर्स हैं, आप तो Bihar के भावी गवर्नमेंट जॉब के कैंडिडेट हैं जिन्हें हमें तैयार करना है और मेहनत मिलके करेंगे और जरूर बनेंगे JE, ऐसा हमारा प्लान है। ठीक है, तो एटॉमिक मास की मैं बात करूं तो A is equal to P plus N की मैं बात कर रहा हूं, फॉर्मूला लगा लेंगे, आंसर निकाल लेंगे। एक एग्जांपल से सोच लेते हैं। जैसे मैं यहां पर कहूं कि पोटेशियम है और पोटेशियम का एटॉमिक नंबर 19 होता है, 19 होता है, आपको याद है। अब मैं कहूं इसका एटॉमिक मास निकाल के दिखाओ, मैं कहता हूं इसका एटॉमिक मास निकाल के दिखाइए, मुझे इसका न्यूट्रॉन निकाल के दिखाइए, मुझे इसके इलेक्ट्रॉन निकाल के दिखाइए। अब या तो एटॉमिक मास आपको याद होनी चाहिए, याद नहीं है तो फॉर्मूले से निकाल लेंगे। मैंने एज्यूम किया कि इस क्वेश्चन में न्यूट्रॉन उसने हमें दिए हुए हैं 20, कि जी न्यूट्रॉन 20 है। अब एटॉमिक नंबर मुझे पहले से ही दिखाई दे रहा है, तो Z का मतलब 19 और P भी कितने हो गए 19। कोई दिक्कत परेशानी थोड़ी ना है भाई, P भी 19 हो गए, मतलब क्योंकि प्रोटॉन और Z तो बराबर होते हैं, इलेक्ट्रॉन चार्ज भी कुछ नहीं है तो इलेक्ट्रॉन भी 19, ये लो सारे आसान 19। और अब मुझे क्या निकालना है, मुझे निकालना है A, तो मैंने क्या निकाल दिया, फॉर्मूला लगाया A is equal to P plus N, that is N निकालना है, सॉरी N दिया हुआ है, A निकालना है। तो यहां पर 90 प्लस 20 that is 39, तो एटॉमिक मास कितना आ गया भाई, 39 आ गया। ये आपको ध्यान रखना है। तो ये वैरी करेगा, ये चेंज होता रहता है, लेकिन जनरली एटॉमिक नंबर का डबल होता है एटॉमिक मास। लेकिन कुछ एक्सेप्शंस हैं, जैसे सोडियम में 11 है एटॉमिक नंबर, 22 होना चाहिए था लेकिन 23 रहता है। ये इस तरीके का कुछ एक्सेप्शन आ जाते हैं। बाकी जनरली जैसे कार्बन है छह सी बारह मतलब 12 होता है, नाइट्रोजन है seven N fourteen, oxygen eight O sixteen, लगभग डबल होता है, ऐसा आपको मान के चलना है। तो यहां पर मैंने आज आपको केमिस्ट्री के तीन बेसिक कॉन्सेप्ट सिखाए हैं मेरे प्यारे बच्चों, ये आपको मोस्ट प्रोबेबली समझ आए होंगे। सबसे पहले केमिस्ट्री का बेसिक सिखाया कि 1 से लेके 20 तक एटॉमिक नंबर याद होने चाहिए। दूसरी बात यह बताई कि कहां है प्रोटॉन, कहां है न्यूट्रॉन, कहां है इलेक्ट्रॉन, कैसे एटॉमिक नंबर निकालेंगे, कैसे एटॉमिक मास निकालेंगे, कैसे एटॉमिक, अ, मास से न्यूट्रॉन, प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन को आइडेंटिफाई करेंगे। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट लेक्चर था आज का, जो मैंने आपको बेसिक्स ऑफ केमिस्ट्री के पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ाया है। अब अगर मैं टॉपिक्स पे जाऊं अगर मैं बेसिकली Bihar बोर्ड को फोकस करके टॉपिक्स पे जाऊं कि Polytechnic के जो छात्र हैं, जो Group A के छात्र हैं, उन सभी बच्चों के लिए जो टॉपिक्स हैं उन टॉपिक्स को समझना अब हमारे लिए एक आसान टास्क हो गया है। इसलिए मैंने ये आपको यहां पर सिखाया था। अब हम कल के लेक्चर में क्या पढ़ेंगे ये जानना बहुत इंपॉर्टेंट बन जाता है, क्योंकि आज हमने केमिस्ट्री का बेस सीखा। अब मैं आपसे उम्मीद करूंगा कि मेरे जितने भी प्यारे प्यारे बच्चे इस वीडियो को देख रहे थे वो सभी इस वीडियो को एटलीस्ट कम से कम अपने 10 फ्रेंड को जरूर भेजेंगे कि देखिए वहां पर JECLASSES Meerut परिवार में अंकित सर ने Applied Chemistry के लिए क्लासेस चलाना शुरू कर दिया है। तो आप सभी लोगों का जो बच्चे मेरे साथ यहां पर जुड़े रहते हैं और, और ज्यादा जुड़ने चाहिए, ये आपका अपना खुद का परिवार है, ये स्पेशल Bihar के लिए आपके लिए बैच चलाए गए हैं। तो आपका दायित्व बनता है, आपका फर्ज बनता है कि आप Bihar के एक-एक बच्चे तक इंफॉर्मेशन जरूर पहुंचा दीजिए कि यहां पर क्लासेस स्टार्ट हो गई हैं। देखिए लट्ठी चोखा जो है आपका बहुत फेवरेट फूड होता है Bihar वालों का, मेरे को भी बहुत अच्छा लगता है। अगर आप टॉप करेंगे, है ना, अगर आपने Bihar टॉप किया तो जरूर आएंगे आपसे कभी मिलने Bihar और लट्ठी चोखा साथ खाएंगे भाई, है ना। तो इसलिए मेहनत करनी है और मेहनत का कोई शॉर्टकट नहीं होता। आपसे ज्यादा कोई नहीं जानता कि किसे कहते हैं मेहनत, ये Bihar के खून में बसी हुई है। तो अपने खून को एक बार उबाल लगाने का टाइम आ गया है और मेहनत करने का टाइम आ गया है और ज्यादा से ज्यादा वीडियो को शेयर करने का टाइम आ गया है। कल के लेक्चर में हमें क्या पढ़ना है? कल के लेक्चर में हम पढ़ेंगे कि ये जो Applied Chemistry है इसमें एप्लीकेशंस क्या हैं। तो आज मैंने जो बेसिक सिखाए हैं उनको ध्यान में रखते हुए Rutherford model, Dalton atomic theory, इसके साथ बोरबरी का सिद्धांत, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन के कुछ एक्सेप्शंस और टॉपिक वाइज टॉपिक्स जो आपके बोर्ड में हैं वो सारे सिलेबस हम यहां पर कंप्लीट करेंगे। बिल्कुल किसी भी तरीके का कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, सारे टॉपिक आपके बिल्कुल आसानी से कंप्लीट होंगे, कहीं कोई दिक्कत परेशानी नहीं होगी। अगर आपको कोई भी दिक्कत परेशानी होती है तो आप ये मान के चलें कि ये JECLASSES परिवार का दायित्व है कि आपको इसके लिए यहां पर तैयार किया जाए। तो आज की क्लास को यहीं पर विराम देते हैं और ध्यान दीजिएगा, ये आपकी स्क्रीन पर आ रहा है कि subscribe for the JEE classes Meerut. आप JECLASSES Meerut का यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि Bihar से रिलेटेड जितने भी इंफॉर्मेशंस हैं वो आपको यहां पर आसानी से मिल जाएं। ठीक है, तो धन्यवाद बच्चों, आज की क्लास को शानदार बनाने के लिए, आपके प्यार के लिए। जय हिंद, जय भारत, जय Bihar.